तो जी हाँ दोस्तों, जैसे कि आपने पार्ट वन में देखा था, हमने पूरा जो डायग्राम है उसके हिसाब से पूरा ये सिस्टम असेंबल किया था। ये पूरा डायग्राम जो है ये पाइपिंग का डायग्राम है और इस वीडियो में हम लोग इलेक्ट्रिकल जो वायरिंग है वो करने वाले हैं। तो अगर आपको जानना है कि हमने ये सिस्टम कैसे बनाया है तो पहले आप इस वीडियो को चेक कीजिए, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में भी होगी और मैं यहाँ पे आए यहाँ पे या यहाँ पे कहीं पे तो भी आपको आए में आपको वो भी मिल जाएंगी, तो वो पहले ज़रूर चेक कर लीजिएगा because ये सेकंड पार्ट है। सो, दोस्तों अगर आपको पहला पार्ट अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को भी लाइक करना मत भूलिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो फटाफट हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सो, चलिए आज देखते हैं कि वायरिंग कैसे की जाती है आरओ सिस्टम्स की। तो इस वीडियो में हम लोग वही देखने वाले हैं। Let's get started.
दोस्तों आपसे निवेदन है कि आप हमारे YouTube channel को प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए। सब्सक्राइब करने के लिए बटन प्रेस करके हमारा बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा, ताकि यूं ही प्रकार के जो लेटेस्ट अपडेट्स है आपको हमेशा मिलते रहें।
तो जी हाँ दोस्तों, ये हमारी वायरिंग है। देखिए सबसे पहले दो सौ चालीस वोल्ट ए सी से सप्लाई आता है, जहाँ पे हम लोग पहले फ्लोट स्विच लगाते हैं और फिर उसका जो है एस एम पी एस में सप्लाई जाता है और डी सी करंट जो है चौबीस वोल्ट का हमें मिलता है। यहाँ पे प्लस और माइनस होता है, सारे के सारे प्लस टर्मिनल्स जो है वो प्लस में लग जाते हैं और माइनस के जो टर्मिनल्स है वो माइनस में लग जाते हैं। और सिर्फ एक ही एक्स्ट्रा वायरिंग होती है जो ऑटो फ्लश की होती है, जो ऑटो फ्लश से निकलने वाले दो वायर से वो हमें एस वी के साथ जोड़ने होते हैं। तो चलिए ये हम लोग प्रैक्टिकली करके देखते हैं ताकि आपको ज़्यादा अच्छे से समझ में आए। ये प्लेट पे हमने फ्लोट स्विच लगा दिया है और ये प्लेट किसी किसी सिस्टम में होती है, किसी किसी में नहीं होती है। तो इसमें है तो हमने ये लगा दिया है। और ये फ्लोट स्विच है हमारा, तो इसको हम लोग दो वायर लगा देंगे और ये हमारे फ्लोट स्विच पे लग जाएगा। तो चलिए अभी वायरिंग की शुरुआत करते हैं। तो यहाँ पे हमें दो ऑप्शन है, या तो आप ए सी वायरिंग करिए या तो डी सी वायरिंग करिए। तो सबसे पहले हम लोग ए सी साइड की पहले वायरिंग कर लेते हैं। ये जो दो वायर्स हमने निकाले हैं उनको छील लेते हैं प्रॉपरली, इक्वल छीलना है बिल्कुल।
फिर हमें जो ये वायर है एसी की उसे कट करनी है। यहाँ से कट कर दीजिए और इसको छील लीजिए थोड़ी सी, ताकि हम इसमें कनेक्शन कर सकें। सिमिलरली दूसरी साइड भी हमें छील लेनी है। पीछे से हमने ये डाल लिया। ये होते हैं सी एन सी कनेक्टर, यानी कि क्लोज एंड वायर कनेक्टर। तो इन्हें हमें लेना है और देखिए सबसे पहले रेड और रेड जो है हमें रेड को जॉइंट कर देना, because हमें ए जो पॉजिटिव है उसके साथ स्विच को नहीं जोड़ना है। कभी भी हम लोग न्यूट्रल के साथ ही, फेज के साथ कभी भी हम लोग जोड़ते नहीं हैं, ताकि सेफ्टी रहे थोड़ी सी। तो ये हमने इसे जोड़ दिया, प्रेस कर दीजिए। और जो न्यूट्रल है, एक वायर जो है न्यूट्रल को रेड लगा दीजिए, एक वाला जो है वो ब्लैक में लगा दीजिए, ताकि स्विच जो है हमारा दोनों के अंदर लग सके। कितने तेजस्वी लोग हैं, चिल्लाते रहते पीछे से। चलिए ये दूसरा वायर हमने लगा दिया। तो ये हो गया हमारा एसी साइड का वायरिंग कंप्लीट।
तो चलिए अभी हम लोग डी सी साइड की वायरिंग कर लेते हैं। देखिए ये जो दो वायर्स है ये जो हमारे एस एम पी एस से आए हुए हैं, तो इसमें से जो एक वायर है वो रेड है, यानी कि जिसके ऊपर वाइट लाइन है वो पॉजिटिव है। तो सारे के सारे पॉजिटिव वायर्स जो है इसके साथ जोड़ दीजिए। जितने भी पॉजिटिव वायर्स होंगे सभी एक साथ जोड़ दीजिए। इसको एक सी एन सी कनेक्टर से कनेक्ट कर दीजिए। और अब जो नेगेटिव साइड्स की वायर से सबको एक साथ से जोड़ दीजिए। तो अब बचे सिर्फ ये दो कनेक्शन, यानी कि जो एस वी की तरफ जो ऑटो फ्लश से आए हुए दो वायर्स हैं, इनको बस हमें कनेक्ट कर देना है एक दूसरे के अंदर, बहुत सिंपल तरीके से। थोड़ा सा वायर छोटा कर लीजिए। इसको कोई भी वायर के साथ आप लगा सकते हैं, जो ब्लू कलर का है, दोनों में से किसी के साथ भी आप वायर जॉइंट कर लीजिए।
तो ये हो गया कंप्लीट हमारा वायरिंग सेटअप सारा। तो ये बन गया है पूरी तरह से रेडी, पूरा आरओ जो है पूरा हो गया है रेडी, पूरा कंप्लीट। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक थम्स अप ज़रूर दीजिएगा। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, आपके लिए हम लोग ये मेहनत करते रहते हैं। अगर आपको ऐसे वीडियोस देखना पसंद है तो कमेंट में ज़रूर डालिएगा कि आपको कौन सा पार्ट अच्छा लगा, क्या देखना पसंद है। हम आपके कमेंट्स की राह देखते रहते हैं। Thanks for watching, take care, bye bye and जय हिंद।